नमस्कार दोस्तों, आज इस बढ़िया पाम का एनालिसिस करेंगे जो पहली नज़र में रेक्टेंगल प्लस चौड़ा दोनों इस पाम में खासियतें है। ऐसा व्यक्ति बोलकर भी अपना कार्य पूरा करेगा और मेहनती भी अच्छा खासा होता है इस तरह का व्यक्ति। पर इस पाम पर अंगूठा मध्यमगत कद का है तो व्यक्तित्व उतना उभरा हुआ नहीं होता, पर मोटा होने के कारण अंगूठा थोड़ा सा व्यक्तित्व बेटर दिखेगा लोगों को। अब चलते इनकी छोटी उंगली पर। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज के, सूर्य उंगली के फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है। ये एक माइनस पॉइंट है इस पाम पर। ऐसे लोग वस्तुओं को संभाल कर रखना, कहाँ रखी है उसको याद रखना और कम्युनिकेशन जो बोल के करने वाले कम्युनिकेशन रहते हैं उनमें काफ़ी ये लोग कभी-कभी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। पर इस पाम पर एक सबसे बड़ी खासियत है ये इंद्रधनुष रूपी जो यहाँ पर उंगलियां चलती है, ये बहुत अच्छी साइन है। ऐसे लोग जो इनके सामने अपॉर्चुनिटी आती है उसको बहुत आसानी से ग्रैब करते हैं और जीवन में सफल होते हैं। अब चलते इनके पर्वतों को। इनके पर्वतों में सबसे बेटर साइन जो रेयर में कभी-कभी ही दिखती है वो यहां पर बनने वाला स्टार। बुध पर्वत पर जब स्टार बनता है तो बहुत बार इसके माइनस पॉइंट भी मिलते हैं और प्लस पॉइंट भी मिलते हैं। अब माइनस पॉइंट कैसे? माइनस पॉइंट इसके लिए होते हैं कि बुध पर्वत है विज्ञान और वाणिज्य का कारक। व्यक्ति में स्टार एम्पलीफाई करता है उस गुणों को। पर्वत पर जब स्टार होता है तो उसके गुणों को एम्पलीफाई करता है। अब बुध पर्वत पर जब इस तरह का स्टार होता है तो ऐसे व्यक्ति में एक्सट्रीम हिम्मत आ जाती है वाणिज्य की। अगर उसके फेट लाइन पर कोई कट है तो ऐसा व्यक्ति नुकसान भी करता है, क्योंकि वो अति वाणिज्य में एबिलिटी आ जाती है उसमें और वो उस फील्ड में प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। पर इनकी फेट लाइन में ऐसी कोई माइनस पॉइंट दिख नहीं रही है, तो इनके पाम पर ये स्टार पॉजिटिव कार्य करेगा।
व्यापार, वाणिज्य या विज्ञान क्षेत्र की अच्छी खासी इनको महारत हासिल होगी इस स्टार के कारण। अब चलते इनका प्रश्न था मैरिज से रिलेटेड भी, तो उसका वीडियो में जिक्र करना अच्छा नहीं है, उसके लिए हम प्राइवेट में इनके व्हाट्सएप पे डिस्कस कर लेंगे। और अब चलते इनके सूर्य पर्वत पर। सूर्य पर्वत पर एक खड़ी लाइन है और उसको मिलकर एक फ्लैक्सी साइन बन रही है। जब इस तरह की साइन बनती है तो व्यक्ति का नाम होता है और ये पैसा कमाने में भी अच्छी खासी हेल्प करती है। व्यक्ति का नाम या तो उसके कला क्षेत्र से होता है या उसमें जो हुनर होता है उसके कारण होता है और उसके द्वारा उसके पास पैसे की भी आमदनी होती है और ऐसे लोगों का नाम अच्छा खासा फैलता है। ये बेटर साइन है इनके पाम पर। और एक साइन है इनके पाम पर स्टार की। ये देखो सूर्य rekha से बनने वाला स्टार। जब सूर्य पर्वत पर स्टार होता है तो ऐसे लोगों का सरकारी लोगों से कामकाज बहुत इजीली हो जाता है और ये स्टार सूर्य के गुणों को और बढ़ा देता है। ऐसे लोग काफ़ी अच्छी रीत से अपनी बातों को पेश कर पाते और इनका काम चुटकी बजाय हर जगह हो जाता है। तो ये बहुत बेटर साइन है और ये पैसा कमाने में भी अच्छी खासी हेल्प करती है। व्यक्ति इस साइन के कारण अच्छा खासा समृद्ध बनता है, प्लस नाम भी होता है। अब इनके पाम पर एक और बेटर साइन है, ये स्क्वायर। जब इस तरह का स्क्वायर होता है, चाहे व्यक्ति जॉब करता हो, चाहे प्राइवेट जॉब करता हो या सरकारी करता हो या उस व्यक्ति का व्यापार भी हो, पर ये जब साइन होती है तो व्यक्ति वाणिज्य अपने जो उसका कार्य क्षेत्र होता है उसका क्षेत्रफल बहुत बड़ा होता है, मल्टी सिटी होता है और जितना बड़ा स्क्वायर उतना ही बड़ा कार्य क्षेत्र उसका। तो ये भी एक बेटर साइन है। और इनके पाम पर एक और बेटर साइन है जो इस तरह से उल्टा बनने वाला स्क्वायर। जब इस तरह से हृदय rekha के ऊपर सूर्य पर्वत के पास इस तरह का स्क्वायर बनता है तो व्यक्ति पुश्तैनी जायदाद प्लस खुद भी खरीदी हुई जायदाद अच्छी खासी व्यक्ति जमा करता है, यानी एक से ज़्यादा घर या जमीन ऐसे व्यक्ति के पास होते। अब चलते इनके शनि पर्वत। शनि पर्वत एकदम क्लीन एंड नीट, यहाँ थोड़ी रेखाएं है पर इनकी जो मेन फेट लाइन है वो हृदय rekha के साथ मिलकर गुरु पर्वत की ओर देख रही है। जब शनि पर्वत पर इस तरह से गुरु पर्वत की ओर कोई rekha जाए तो ऐसे व्यक्तियों का संबंध सरकार पॉलिटिक्स से आता ही है। ऐसे व्यक्ति चाहे sarkari job करे या प्राइवेट बिजनेस भी करे या प्राइवेट जॉब भी करे, ऐसे व्यक्तियों का सरकार से रिलेशन हंड्रेड परसेंट देखा गया है। तो इनके पाम पर ये साइन है और शनि पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो अच्छे फल इनको प्राप्त होंगे। अब गुरु पर्वत को देखें तो काफ़ी अच्छा उभरा हुआ पार्ट है, प्लस इस पर एक क्लियर कट स्क्वायर बन रहा है। अब स्क्वायर का मतलब ये होता है व्यक्ति चाहे कितना भी गरीब हो, अपने बलबूते पर व्यक्ति मेहनत करके आम लोगों से थोड़ा सा या आम लोगों से अच्छी पोजीशन पर पहुंच जाता है और 32 साल के पहले खुद का घर ले लेता है और 36 साल के बाद अथॉरिटी पोजीशन पर आना शुरू करता है। तो ये बेटर साइन है और ऐसा व्यक्ति बोलकर कार्य करने में भी काफ़ी एक्सपर्ट होता है। किसी को समझाना करना, ये एक तरह का टीचर स्क्वायर भी कह सकते हैं इसको। लोगों को ऐसे लोग काफ़ी अच्छी रीत से समझा सकते हैं। इनके पाम पर एक हॉरिजॉन्टल लाइनें भी चल रही है जो छोटी बड़ी मिलाकर चल रही है, यानी इनको मल्टीपल इनकम के स्रोत होंगे, पर कोई इनकम चार साल के लिए, कोई बारह साल के लिए, कोई आठ साल के लिए, इस तरह से इनको लाभ मिलते रहेंगे अलग-अलग जीवन के अलग-अलग मौके पर। एक कंप्लीट इस तरह की मल्टीपल इनकम की rekha नहीं बन रही है। अगर इस तरह की rekha बने कंप्लीट तो व्यक्ति को कंटिन्यू मल्टीपल इनकम उसने जो क्रिएट किए रहते स्रोत उससे होते रहती है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल पर। जैसा चाहिए, नहीं ज़्यादा उभरा हुआ ना दबा हुआ, तो ऐसे लोगों में हिम्मत अंदर से भी काफ़ी अच्छी होती है। मंगल जीवन में अच्छा खासा रोल आपके स्वभाव में निभाता है और व्यक्ति संकटों से जूझने के लिए उसमें हिम्मत होनी बहुत ज़रूरी है और वो देता है ये मंगल क्षेत्र। अंदरूनी मंगल देता है अंदर की हिम्मत जो आपके अंदर होती है, और बाहरी मंगल इनका देखते वो भी काफ़ी उभरा हुआ है और इस तरह से काव बन रहा है। जब इस तरह से काव बने तो वो अच्छा खासा प्रोमिनेंट ग्रह माना जाता है मंगल ग्रह, और साफ सुथरा है तो इनमें संकटों से लड़ने की काफ़ी अच्छी शक्ति यह मंगल दे रहा है। ये काफ़ी हिम्मत वाले होंगे, लोगों में भी इनकी हिम्मत दिखेगी। अब इनके चंद्र पर्वत पर देखे तो खड़ी लाइनें दिख रही है, प्लस एक ये लाइन भी दिख रही है, तो इनको बार बार विदेश जाने के अवसर मिलते रहेंगे, ये दिखा रहा है। प्लस चंद्र का क्षेत्र एकदम क्लीन एंड नीट है, तो ऐसे लोगों की जो सोच होती है, जब चंद्र ग्रह अच्छा होता है तो काफ़ी अच्छी रिफाइंड सोच ऐसे लोग रखते हैं। ये किसी को परेशान नहीं करते, इनके द्वारा लोगों को, इनकी सोच के द्वारा लोगों को लाभ ही होता है और काफ़ी अच्छी पोजीशन पर, यानी अच्छी तरह से लोगों को सलाह भी दे सकते हैं ये। तो ये बहुत अच्छा चंद्र ग्रह है, इनको अच्छा लाभ मिलेगा इनके द्वारा, चंद्र के द्वारा। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर, तो पहली नज़र जाती है मेरी किसी भी पाम पर शुक्र rekha पर। जब इस तरह की rekha व्यक्ति में पाई जाती है तो उसको बेसिक लग्जरी, जैसे एसी में बैठना, गाड़ी में घूमना, अच्छी होटलों में खाना पीना, ये सब इजीली उसके जीवन में प्राप्त होता है। उसको उसके लिए ज़्यादा कष्ट उठाना नहीं पड़ता, चाहे काहे कितनी भी तकलीफ आ जाए तो भी ऐसे व्यक्तियों की जो लग्जरी है वो उनके हाथ से जाती नहीं इस rekha के बलबूते पे। अगर दो तीन मोटी रेखाएं हैं तो आपके जीवन में अच्छी खासी लग्जरी मिलती है, पर एक rekha भी व्यक्ति को लग्जरी देती है। प्लस इनका जो शुक्र का पर्वत है वो एकदम क्लीन एंड नीट है, तो ये भी बहुत अच्छी साइन है। ये इस पर्वत के कारण इनके पास अच्छा खासा धन आएगा और इनकी सोच भी जो होगी वो काफ़ी रिफाइंड बनती है। और शुक्र पर्वत अच्छा खासा धन देता ही है, गुरु पर्वत भी देता है, दोनों इनमें अच्छे हैं इनके पाम पर। इनके ग्रह लगभग सब अच्छे हैं। शुक्र पर्वत अपना सन पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है, तो आंखों के प्रॉब्लम इनको भविष्य में आ सकते हैं, यानी नंबर वाले, वो आंखें खराब होना नहीं, नंबर भविष्य में इनको आ सकते हैं, पर उस पर अच्छी खासी साइन है तो कोई मुझे प्रॉब्लम दिख नहीं रही है। अब इनकी हार्ट लाइन को देखते हैं। अब हार्ट लाइन इनकी शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है और एक शाखा उसकी गुरु की ओर जा रही है। पर शनि पर्वत से जब भी हृदय rekha शुरू होती है तो ऐसा व्यक्ति जरा भी भावात्मक रूप से सोचता नहीं, वो हमेशा पैसे कैसे कमाना उसके बारे में ही उसकी सोच बनती है। अगर इस शाखा को मिला ले तो आदमी भावुक होता है, पर इस तरह का इस हृदय rekha में ऐसा कोई रूप नहीं दिख रहा है। ये जरा भी भावुक नहीं होंगे और नहीं कभी प्यार का प्रदर्शन करेंगे। ये केवल पैसा कमाने में इनका फोकस, अभी तो उम्र छोटी है इनकी, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी इनका पैसा कमाने में ही फोकस रहेगा। और हृदय rekha पे कोई ऐसा माइनस पॉइंट दिख नहीं रहा है जो डिस्कस करने लायक है। अब चलते हैं इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन इनकी पतली rekha से शुरू होकर, गुरु से शुरू होकर चंद्र की ओर बढ़ रही है। जब इस तरह से rekha बढ़ती है तो ये rekha भी बहुत सारा एम्बिशियस देती है जीवन में। ऐसे व्यक्ति अपने ध्येय के पीछे लग जाते और सफलता प्राप्त करके ही छोड़ते। गुरु से शुरू होने वाली माइंड लाइन बहुत एम्बिशियस बनाती है। प्लस चंद्र और गुरु का मिलन जब होता है इस तरह से, तो ऐसा व्यक्ति हंड्रेड परसेंट सफल बनता ही है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी अच्छा रिफाइंड सोच और इनका इमेजिनेशन पावर एक्सट्रीम लेवल पर होता है। प्लस इनकी डबल माइंड लाइन बन रही है, यहाँ से एक शाखा निकलकर आगे बढ़ रही है। जब इस तरह से डबल माइंड लाइन हो तो उस उम्र के पीरियड से व्यक्ति का अचानक ग्रोथ होना शुरू होता है। अब अगर इनकी उम्र काउंट करें तो ये लगभग बयालीस साल के आसपास ये दिख रही है। बयालीस साल के बाद इनका जो चमकना शुरू होगा जीवन, वो एक्सट्रीम लेवल पर पहुंचेगा। और ये इस तरह की डबल माइंड लाइन कम्युनिकेशन, लिखकर जो कम्युनिकेशन है, बोलकर नहीं, जो लिखकर जो कम्युनिकेशन है उसमें मास्टरी देता है। ऐसे लोगों को लिखने का भी अच्छा खासा शौक रहता है। और चाहे प्राइवेट कंपनी में हो या कहीं सरकारी ठेकेदारी में हो या सरकार के साथ सॉफ्टवेयर वाली चीज़ों में भी हो, तो इनका जो लिखने का पैटर्न है वो इतना बेटर होता है कि उसके द्वारा ही इनको जीत मिल जाती है। अब चलते इनकी जीवन rekha पर। जीवन rekha और माइंड लाइन के बीच में दूरी है। जब इस तरह की दूरी होती है तो व्यक्ति एक्स्ट्रा एम्बिशियस रहता है, प्लस जिद्दी होता है, किसी की सुनता नहीं, अपनी ही करता है। ये एक गुण इनमें होते हैं। अब इनकी जो जीवन rekha है वो यहाँ तक थोड़ी सी वेवी चल रही है, पर ज़्यादातर बचपन में इस तरह की लोगों के पाम पर रेखाएं होती है। इसको सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं। उस समय आदमी थोड़ा सा संघर्ष में रहता ही है और हर एक का बचपन कहीं ना कहीं किसी रूप में थोड़ा तो संघर्ष में होता ही है। अब उसके बाद अगर देखें तो इनकी जीवन rekha स्मूथ चलकर आगे बढ़ रही है और कोई उस पर ऐसा माइनस पॉइंट है नहीं।
कि इस rekha को बहुत राहु रेखाएं काट रही हो या कुछ हो, ऐसा कुछ ज़्यादा है नहीं। यानी इनका जीवन निरंतर आगे बढ़ते रहेगा और बहुत सारी प्रोग्रेस लाइनें और ट्रायंगल बने हुए हैं। ये प्रोग्रेस लाइन, ये प्रोग्रेस लाइन, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये बड़ी सी, और ये यात्रा rekha है और ये बुध rekha. अब इतनी सारी प्रोग्रेस लाइनें होती है किसी व्यक्ति के जीवन में, अगर दो तीन भी होती है तो व्यक्ति कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। तो इनके तो इतनी सारी, प्लस इस जीवन rekha को मिलाकर ट्रायंगल भी अच्छे खासे बन रहे। तो जब भी ट्रायंगल जीवन rekha पर बनते हैं तो प्रॉपर्टी आती ही है व्यक्ति के पास, यानी इनको ज़मीन जायदाद का अच्छा खासा सुख प्राप्त होने वाला है। ये इनके पाम से दिख रहा है। और इनके कार्य क्षेत्र में लगते ही स्पीड में इनका प्रोग्रेस होना शुरू होगा और ये अच्छी खासी प्रॉपर्टियां जीवन में जमा करेंगे। और जब ट्रायंगल जीवन rekha पर होता है तो उनका समय भी उतना ही बेटर जाता है। तो ये सबसे प्लस पॉइंट है। अब ये ट्रायंगल शुरू हो, शुरू होते लगभग तीस के बाद से, तीस के आसपास से इनके शुरू हो रहे और यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट ट्रायंगल ही ट्रायंगल है। और उसके बाद भी है पचास साठ की उम्र तक तो ट्रायंगल बने हुए, यानी ये व्यक्ति काफ़ी आगे निकलेंगे इस जीवन rekha के चिन्हों से तो पता चलता है। अब चलते इनकी फेट लाइन को। इनके फेट लाइन के दो रूप है। एक है यहां से निकलने वाली rekha यहां तक चली और एक मनी ट्रायंगल यहां पे क्रिएट हो रहा है। जब मनी ट्रायंगल होता है व्यक्ति के पास धन संग्रह होता ही है और धन आने की मात्रा भी अच्छी खासी होती है। अब यही rekha यहां से थोड़ी सी अलग होकर चली और हार्ट लाइन की शाखा को मिलकर गुरु पर्वत की ओर गई। अब यहाँ पे थोड़ा सा बदलाव आ रहा है इस क्षेत्र में। ये उम्र होगी लगभग बत्तीस तैंतीस के आसपास। इनके जीवन में कुछ न कुछ उस उम्र में बदलाव आएगा और थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन इनके होगा।
बहुत बड़ा डाइवर्सिफिकेशन नहीं दिख रहा, पर एक हल्का सा डाइवर्सिफिकेशन इनकी कमाई के माध्यम में होगा। और जब किसी व्यक्ति के नॉन स्टॉप धन rekha होती है तो ऐसे भी उस व्यक्ति को धन कमाने के मामले में संतोष रहता है और ज़्यादा एफर्ट उसको करनी नहीं पड़ती, इजीली उसके पास धन आता रहता है और आराम से उसका जीवन गुजरता है। और सबसे बड़ी खासियत है, इस लाइन पर कोई जा कट नहीं आ रहे। जब धन rekha पर कट नहीं होते तो व्यक्ति को इजीली जीवन अपना यापन करता है। जो कट इनको दिखते भी होंगे, खाली एक छोटा सा कट उम्र 27 के आसपास दिख रहा है, 27 या 28 के आसपास कहीं ना कहीं कुछ खर्च होगा इनका। सीधा कट है तो कोई नष्ट ही होता है, तो बहुत बड़ा नुकसान नहीं दिख रहा। बाकी के जो भी इनमें दिख रहे, ये इन्वेस्टमेंट वाली कट है, ये कट नहीं है, यहाँ इनके द्वारा कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट होगा और उसका बेनिफिट इनको जीवन भर मिलते रहेगा। तो इनकी लाइन पे कट नहीं है, ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। यानी जो भी जमा करेंगे वो भंडार भरते ही रहेगा। तो मेरे हिसाब से योग्य पाम है, एक सफल व्यक्ति का पाम दिख रहा है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों का जवाब मिल गया होगा। और ये चाहे सरकारी नौकरी करे या सरकारी कोई जॉब जॉब करे या कोई व्यापार से रिलेटेड भी काम करे, इनका पाम पहली नज़र में एक बिजनेसमैन का लग रहा है। पर अगर ये sarkari job भी करते हैं तो भी इनका सरकार से रिलेशन और बिजनेस भी करेंगे तो सरकार से रिलेशन आने ही वाला है। पॉलिटिक्स और सरकार का रिलेशन इनके पाम पर कंटिन्यू दिख रहा है। आशा रखता हूँ इनके प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और मैरिज का जो प्रश्न है वो इनको मैं व्हाट्सएप पे बता दूंगा। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।